सम्राट चौधरी कितने बड़े नेता हो गए सम्राट चौधरी। अरे सम्राट चौधरी को पैदा लालू यादव ने किया।
पटना से अभी हम लोग कैसे ओपन करें कि हाँ कौन है? हम तो अभी दो भाई छोटा हैं।
नहीं, बहुत सारी पार्टियाँ जो है अलग अलग अपना लोग उम्मीदवार की तय
हम लोग। अभी तो जदयू भी लड़ने के लिए तैयार है आरजेडी भी लड़ने के लिए तैयार है।
हाँ।
हमको अगर कांग्रेस को लड़ने के लिए होगा तो कैंडिडेट।
नहीं तो ये तो पूरा तो माँ
और सारे मंत्री योगी जी ने बुलडोजर बाबा कौन बाबा कौन बाबा।
ये अभी कांग्रेस जो है पाँच राज्यों के चुनाव में लगी हुई है।
है कि यहाँ पर कौन लड़ेंगे लेकिन हम लोग का यही खाली ये इच्छा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं SSI Tube, मैं देवेंद्र सिंह लड्डू। बतकट्टी, बतकट, इंग्लिश में आप कह सकते हैं थेथरोलॉजी। थेथरोलॉजी ये लगातार हमारा SSI Tube पर ये चल रही है और ख़ास करके पटना साहिब का पूरे देश में लोकसभा का चुनाव है, लेकिन खास करके मैं इस चीज़ पर ज़्यादा ध्यान देना चाहूँगा कि पटना साहिब से इंडिया, आप समझ गए होंगे, महागठबंधन, महागठबंधन में तो ऐसे बहुत सारी है पार्टियां हैं, लेकिन जो मेन रूप से पार्टी जो है वो है कांग्रेस, आरजेडी, जदयू। पटना साहिब से तो अभी तक फिलहाल कोई उम्मीदवार का घोषणा हुआ ही नहीं। बीजेपी जो है वो तो उनको उम्मीदवार की घोषणा लगभग तो तय है, चाहे वो रविशंकर प्रसाद वर्तमान में सांसद है या फिर ऐसी कयास है कि रितु राज सिन्हा। लेकिन जहां तक आप देखिएगा तो इंडिया की तरफ से अभी तक किसी तरह का घोषणा नहीं हुई है। हम इसी बतकट्टी मंच में आए हैं, यहाँ पर कांग्रेस के वरिष्ठ कार्यकर्ता लोग हैं, यहाँ पर कांग्रेसी है प्योर, इनके रग रग में कांग्रेसी लिखाया हुआ है। हम यहाँ पर आए हैं इस बतकट बतकट्टी करने के लिए आए हैं।
अब ये है कि हम लोग के यहाँ तो अब इंडिया जो बन गया है तो सब मिल के निर्णय करेंगे।
हम्म।
हम तो अब जदयू का आता है कि आरजेडी कांग्रेस का अगर आवेगा तो हमारे पास बहुत उम्मीदवार है पटना।
क्योंकि देखिए, नहीं आपके पास उम्मीदवार है, लेकिन भाजपा ने तो तय कर लिया, फाइनली फाइनल लगभग है। आपका कांग्रेस, आरजेडी, जदयू से तो या फिर किसी तरह का पत्ता नहीं खुला है, तो क्या लग रहा है?
एक बात समझिए बतकट्टी में जो हम कर रहे हैं कांग्रेस ही यहाँ पर मज़बूत है जिसका संगठन हर प्रखंड में है हर जगह है।
हम्म। हम्म।
दूसरी कोई का नहीं है वार्ड वाइज हम लोग का हर संगठन मगर हम लोग के यहाँ जो उम्मीदवार हैं जब निर्णय हो जाएगा तो सवाल है कि अब वो है कि उस वहाँ से जो निर्णय होगा अगर कांग्रेस का बात आया तो हम लोग अपना राय देंगे या बोलेंगे अभी से हम क्या बोलेंगे
हम्म। नहीं नहीं, पिछले बार तो कांग्रेस से आपका शत्रुघ्न सिन्हा थे, तो वो तो चल गए तृणमूल मूल आसनसोल चल गए।
यहाँ थे तो, तो हम तो चाहते हैं कि कोई हमारा यहाँ का अपना कैंडिडेट होए लोग अपना पटना साहिब का कैंडिडेट हो तो हम लोग तो उस, उसी के बाद में सोचेंगे अभी क्या बोल सकते हैं हम लोग।
अभी तक तो फाइनल नहीं हुआ है, तय नहीं हुआ है।
अभी तो जदयू भी लड़ने के लिए तैयार है आरजेडी भी लड़ने के लिए तैयार है।
हाँ।
हमको अगर कांग्रेस को लड़ने के लिए होगा तो कैंडिडेट मगर मेरी इच्छा है कि कोई पटना का ही कैंडिडेट उम्मीदवार कांग्रेस का हो तो हम लोग और जान जी उसे लगेंगे।
नहीं तो ये तो पूरा तो महागठबंधन INDIA का है ना। हाँ। नीतीश कुमार तो सीधे सीधे कांग्रेस पर निशाना साध दिया है, क्या कहेंगे, क्या बिखराव की स्थिति जा रही है INDIA?
देखिए ऐसा है, प्रजातंत्र है, हर दल को, हर पार्टी के नेता को अपने अपनी अपनी बात रखने का अधिकार है।
हम्म। हम्म।
महागठबंधन जब होता है तो परिवार होता है। हमारे और आपके परिवार में भी कुछ कुछ भेद होता है, विभेद रहते हैं, कुछ हमारे विचार आप है, मेरे भाई के विचार कुछ हो सकता है, ऐसा कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन एक परिवार है, परिवार में कुछ बातों पर मतभेद होता है। मतभेद मतलब ये ये थोड़ी है कि जो मनभेद है, मनभेद नहीं है। नीतीश जी इस महागठबंधन के रचयिता हैं, उन्होंने इसकी शिल्पकार हैं और हमारी कांग्रेस पार्टी एक बड़ी राजनीतिक दल के रूप में भारत में है, तो वो उसको बिग ब्रदर्स के रूप में अपनी भूमिका निभाएगी। निश्चित रूप से हम सब एक हैं, हम सब मिलकर सांप्रदायिक शक्तियों को, भ्रष्टाचारी शक्तियों को, मनुवादी प्रवृत्ति के लोगों को इस भारत के महान भूमि से हटाएँगे और निश्चित रूप से INDIA का गठबंधन जीतेगा। और आप देखिएगा, ये जो बातें चल रही हैं ये सब कुछ नहीं है। इलेक्शन आता है सब सब ठीक हो जाए, अभी तो कोई बात ही नहीं। ये तो वैसे ही स्थिति है कि अभी शादी हुई नहीं तो बच्चे का नाम क्या होगा, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। और नीतीश जी ने अपने विचार रखे, लेकिन नीतीश जी इस शिल्पकार है, मूर्तिकार है, और फिर कुछ बातों को लेकर कुछ होगी बातें, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है।
नहीं तो आप पटना साहिब से उम्मीदवारी किसको दावा ठोक रहे हैं आप?
हम सब दावा देखिए, सबसे पहली बात तो जब, जब गठबंधन होता है तो गठबंधन में किसी प्रत्याशी को कोई भी पार्टी अपना नाम लेकर नहीं भी कर सकती है। गठबंधन के लोग विचार के कौन लड़ेगा, जदयू लड़ेगी, आरजेडी लड़ेगी, कांग्रेस लड़ेगी, कोई भी लड़े, हमारे परिवार का एक सशक्त उम्मीदवार लड़ेगा। निश्चित रूप से पटना साहब से इस वक्त महागठबंधन के प्रत्याशी जीतेंगे।
देखिए एक सवाल है कि आप बीजेपी से तो लगभग लगभग घोषणा है, तय है कि बीजेपी का ये उम्मीदवार है, ये सांसद अभी भी रविशंकर प्रसाद है। आपका INDIA से तो अभी तक कोई कहीं दूर दूर तक नजरे नहीं आ रहा है।
आप ऐसा समझते हैं कि जो भारतीय जनता पार्टी के, के उम्मीदवार घोषित है? बिल्कुल नहीं।
नहीं नहीं, अभी रविशंकर प्रसाद सांसद है और कयास है कि ऋतुराज सिन्हा भी हो सकते हैं, तो दो में से तो फाइनल है।
रविशंकर, मैं मैं इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दे सकता कि उनके कौन प्रत्याशी निश्चित है। हम बहुत चुनाव में ऐसा कैंडिडेट हो जाता है, कैंडिडेट की घोषणा हो जाती है, से टिकट मिल जाती, फिर भी कट जाता। इसलिए ये जो काल्पनिक बात है, इस, इस काल्पनिक बात का उत्तर मैं नहीं, हम नहीं दे सकते हैं, लेकिन निश्चित रूप से महागठबंधन की प्रत्याशी यहाँ से होगा, जो भी होगा हमारे परिवार का होगा और हम सब मिलजुल कर महागठबंधन के प्रत्याशियों को चुनाव जिताएँगे।
तीनों दलों आपस में सहमति है? तीनों दल आरजेडी, कांग्रेस, जदयू सहमत हैं?
बिल्कुल सहमत है, हंड्रेड परसेंट सहमत है। हम सब लोग बिहार में लालू यादव, नीतीश कुमार के नेतृत्व में बिहार में चुनाव लड़ेंगे और महागठबंधन चाहे विधानसभा का चुनाव चाहे लोकसभा का चुनाव, हम 99.9 परसेंट सीटें लोकसभा की जीतेंगे। मैं आपको आज ये इस आपके इस बतकट्टी मन से घोषणा करता हूं, शायद एक या दो उम्मीदवार उनका जीते, महागठबंधन को अड़तीस सीट निश्चित रूप से बिहार में मिलेगी।
बिहार में भाजपा विपक्ष में है, वो तो कह रहे हैं कि अब इंडिया तो कहीं नजरे नहीं आ रहा।
भाई भाई जो है जिसको नजर नहीं आता वो अपने आंख का इलाज कराए, इसके अलावा तो कुछ है नहीं। अभी क्या हो रहा, कहाँ है? अभी उत्तर प्रदेश के अंदर बाई इलेक्शन हुआ था, कहाँ थी भाजपा? सारे मंत्री योगी जी ने बुलडोजर बाबा, कौन बाबा कौन बाबा, आ, सब लोग लग गए, लेकिन जीता कौन? जीता महागठबंधन का प्रत्याशी। आठ आठ नौ नौ दस दस केंद्रीय मंत्री आके प्रचार कर रहे थे। आ? महागठबंधन महागठबंधन है। दिल्ली के चुनाव में नीतीश कुमार ने जो बातें कही थी वही हुई। मोदी जी दिल्ली के म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में भी चुनाव प्रचार कर रहे थे, फिर भी महागठ महागठबंधन के प्रत्याशी वहां से जीते। आप है, आप आप भी महागठबंधन का पार्ट है, अलग हमसे नहीं है। हमारे हम, हमारे वैचारिक मतभेद उनसे नहीं है। वे भी जो सांप्रदायिक शक्तियों के विरोधी, मैं भी विरोधी हूं। तो ये ये बातें नहीं हो सकती है कि कोई कह दे कौन है सम्राट चौधरी, कितने बड़े नेता हो गए सम्राट चौधरी। अरे सम्राट चौधरी को पैदा लालू यादव ने किया। जब सम्राट चौधरी की उम्र नहीं थी तब पर भी उनको मंत्री बनाया। शक्ति चौधरी के पुत्र के सिवा कुछ भी नहीं है। यह बात निश्चित कर लीजिए, बिहार के अंदर लालू यादव नीतीश कुमार के नेतृत्व में महागठबंधन की अड़तीस सीट जीतेगी निश्चित रूप से।
क्या लग रहा है, इंडिया है साथ में कि बिखर गया?
बिल्कुल साथ में है।
हाँ, कहाँ से लग रहा है?
कहाँ से लग रहा है कहने की चीज़ है। अरे कांग्रेस पार्टी जो है राष्ट्रीय पार्टी है।
हाँ। हाँ।
आज जो आप कहते हैं कि भाजपा कहती है कि नहीं, लेकिन एक समय था कि दो चार सीट पर ही सीमित रह गया था भाजपा, वो पूर्ण बहुमत में कांग्रेस थी।
हाँ। पटना से क्या लग रहा है आपको?
पटना से अभी हम लोग कैसे ओपन करें कि हाँ कौन है, हम तो अभी दो भाई छोटा हैं।
नहीं, बहुत सारी पार्टियां जो है अलग अलग अपना लोग उम्मीदवार की तय कर दिया है।
जब तक महागठबंधन इंडिया पार्टी जो है एक बात नहीं बोलती है, ओपन नहीं कर रही है, जब तक हम कार्यकर्ता लोग क्या बोलेंगे? आप सोच के देखिए, क्योंकि किसके तकदीर में कहाँ जाता है ये कहना मुश्किल है।
आपने अभी प्रश्न किया, कहा था कि नीतीश, माननीय नीतीश कुमार जी कांग्रेस पर निशाना साध रहे हैं, लेकिन आपने इसके प्रतिक्रिया में क्या हुई ये आप जानते हैं।
हाँ। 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 नहीं बताइए ना।
तो ये जो है हमारे राष्ट्रीय स्तर पर पार्टी के नेताओं ने नीतीश जी से बात की और उनसे जो है कहा गया कि अभी कांग्रेस जो है पांच राज्यों के चुनाव में लगी हुई है, इन चुनावों के खत्म होने के बाद फिर जो है गठबंधन की बैठ के बैठक होगी और उससे अगला कार्यक्रम तय किया जाएगा।
हाँ। हम्म। हाँ और हाँ। हाँ। पटना साहिब से किनको चाहते हैं?
पटना साहिब से ये निश्चित रूप से नीतीश जी जो हैं वो कांग्रेस को सीट देंगे, लेकिन
हम्म। हाँ। कौन होगा उम्मीदवार कौन होगा?
अभी कहना मुश्किल है।
ये अभी जो है कैसे अभी ये जो है नहीं, जैसे भारतीय जनता पार्टी ने अभी पांच राज्यों में अभी आज भी पेपर में निकला था कि वो जो है अपने कांग्रेस से पांच राज्यों में कौन चुनाव लड़ेगी, किस जाति का क्या है, ये जब से जनगणना हुई है उसके ऊपर वो फोकस मार रही।
हाँ। हेलो। हाँ हाँ। हेलो। हाँ। हम्म हम्म। चलिए जनगणना पर बाद में आएँगे। आप बताइए सर क्या लग रहा है?
नहीं, जनगणना पर नहीं कर रहे हैं।
INDIA तो चली गई।
हाँ ऐसा है कि यहाँ पर अभी जो महागठबंधन बना है तो जो महागठबंधन में आरजेडी जेडीयू कांग्रेस सारे अलायंस है तो ऊपर के शीर्ष नेताओं के वार्ता के अनुरूप ही ना यहाँ पर ये कैंडिडेट दिया जाए।
हाँ। हम्म। अभी तक मतलब वार्ता नहीं हुआ है ना?
अभी लगता वार्ता नहीं हुआ है कि यहाँ पर कौन लड़ेंगे लेकिन हम लोग का यही खाली ये इच्छा है कि कोई भी कैंडिडेट लड़े किसी भी पार्टी का लेकिन लोकल होना चाहिए स्थानीय होना चाहिए।
हम्म। धन्यवाद चलिए।
ये भाई तो गठबंधन की बात है।
हम्म।
गठबंधन जिसे तय करेगा उसको हम हम लोग को मानना पड़ेगा।
क्या लग रहा है क्या कयास है? आप लोग के पास तो इसका मतलब कोई उम्मीदवार नहीं है।
उम्मीदवार तो है नहीं हम हमारे पास बहुत है।
कौन उम्मीदवार है?
ललन यादव हैं।
अच्छा और?
बस और और कोई नहीं है।
लग रहा है।
हाँ लग रहा है।